Hello friends, welcome to study news. आज हम South Asian Association for Regional Cooperation के बारे में जानेंगे, जिसे शॉर्ट में SAARC बोलते हैं। SAARC एक अंतर सरकारी संगठन है। इस संगठन के सदस्य देश Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, भारत, Maldives, Nepal, Pakistan और Sri Lanka हैं। SAARC संगठित देशों में दुनिया के तीन परसेंट क्षेत्र और दुनिया की 21 परसेंट आबादी सम्मिलित है। इसकी स्थापना ढाका में 8 दिसंबर 1985 में हुई थी और इसका सचिवालय काठमांडू, Nepal में स्थित है। SAARC संगठन ने 2006 में दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र का शुभारंभ किया था और संयुक्त राष्ट्र में एक पर्यवेक्षक के रूप में स्थायी राजनीतिक संबंधों को बनाए रखा और यूरोपीय संघ सहित बहुपक्षीय संस्थाओं के साथ संबंध विकसित किया। SAARC संगठन के अगर इतिहास के बारे में जाने तो दक्षिण एशियाई देशों के बीच सहयोग के विचार पर ती, तीन सम्मेलनों में चर्चा की गई थी। पहला सम्मेलन 1947 में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, दूसरा 1950 में फिलीपींस में और तीसरा उन्नीस सौ चौवन में Sri Lanka में। इसके बाद 1970 में इन सात देशों ने, जिसमें Bangladesh, Bhutan, भारत, Maldives, Nepal, Pakistan और Sri Lanka शामिल थे, इन्होंने इस संगठन को बनाने का निर्णय लिया। इसके विदेश मंत्रालय द्वारा ढाका में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में इन सात देशों के विदेश मंत्रियों ने SAARC संगठन की घोषणा की और औपचारिक रूप से एकीकृत कार्यक्रम की शुरुआत की, जिसमें कृषि के लिए सहयोग क्षेत्र, ग्रामीण विकास, दूरसंचार, मौसम विज्ञान और स्वास्थ्य और जनसंख्या गतिविधियों पे बात हुई। आधिकारिक तौर पर संघ की स्थापना 1985 में ढाका में की गई थी और 19 दिसंबर को आयोजित होने वाला पहला SAARC सम्मेलन Bangladesh के राष्ट्रपति हुसैन इरशाद द्वारा आयोजित किया गया था, जो ढाका में था। इस सम्मेलन में Bhutan के राजा जिग्मे सिंगे वांगचुक, Pakistan के राष्ट्रपति जिया उल हक, भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी, Nepal के राजा वीरेंद्र शाह, Sri Lanka के राष्ट्रपति जे आर जयवर्धने और Maldives के राष्ट्रपति मोमून ग्यूम सम्मिलित थे।
SAARC के प्रेक्षक देशों की बात करें तो इसमें ऑस्ट्रेलिया, चीन, यूरोपीय संघ, ईरान, जापान, मॉरिशस, म्यांमार, दक्षिण कोरिया और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। SAARC के रीजनल सेंट्रल कंट्री की बात करें तो एग्रीकल्चर और मेट्रोलॉजिकल रिसर्च सेंटर Bangladesh में है। फॉरेस्ट सेंटर और डेवलपमेंट फंड Bhutan में। डॉक्यूमेंटेशन और डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर India में। Coastal zone management centre Maldives में। इंफॉर्मेशन और ट्यूबरकुलोसिस सेंटर Nepal में। एनर्जी सेंटर Pakistan में और कल्चर सेंटर Sri Lanka में स्थित है। बारहवें शिखर सम्मेलन ने क्षेत्र के भीतर व्यक्तियों और संगठनों का समर्थन करने के लिए SAARC पुरस्कार को मंजूरी दी। SAARC पुरस्कार के मुख्य उद्देश्य हैं दक्षेस के प्रयासों के पूरक कार्यक्रमों और गतिविधियों को शुरू करने के लिए दक्षिण एशियाई में स्थित व्यक्तियों और संगठनों को प्रोत्साहित करना, महिलाओं और बच्चों की स्थिति को बेहतर बनाने में योगदान देने वाले व्यक्तियों को प्रोत्साहित करना, शांति, विकास, गरीबी, पर्यावरण संरक्षण और क्षेत्रीय सहयोग के क्षेत्र में व्यक्तियों को प्रोत्साहित करना। इन क्षेत्रों में काम करने वाले व्यक्तियों को SAARC पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार में एक स्वर्ण पदक और पच्चीस हज़ार डॉलर का नगद पुरस्कार दिया जाता है। 2004 में SAARC पुरस्कार Bangladesh के राष्ट्रपति जियाउर रहमान को उनके मरणोपरांत प्रदान किया गया था। और SAARC का साहित्य पुरस्कार नेपाली कवि, गीतकार और अनुवादक सुमन पोखरेल इस पुरस्कार को दो बार पाने वाले एकमात्र कवि हैं। SAARC यूथ अवार्ड SAARC क्षेत्र के उत्कृष्ट व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है। यह पुरस्कार विशिष्ट विषयों पर आधारित है जो प्रत्येक वर्ष लागू होता है। इस पुरस्कार को पाने वाले वे व्यक्ति होते हैं जिन्होंने अपने स्वयं के देशों में स्थितियों को सुधारने के लिए विशिष्ट कार्य किए हों। SAARC का बीसवां सम्मेलन 2019 में काठमांडू, Nepal में किया गया था, जिसका थीम था वेविंग द वेब. तो ये थी पूरी जानकारी South Asian Association for Regional Cooperation के बारे में। आई होप आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। Thank you.